आज हम बात करने वाले हैं Glucose का एग्जैक्ट नाम क्या है, Glucose का सही नाम क्या है। आज हम लोग इस पर डिस्कशन करने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए, इसको स्टार्ट करने से पहले कि भाई इसका नाम क्या है, इसका सही नाम क्या है, इसको स्टार्ट करने से पहले, इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हमको दो तीन चीज को समझना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद जो है हम लोग इसका जो सही नाम है उसको हम लोग समझ पाएंगे या हम लोग जान पाएंगे कि भाई इसका सही नाम है क्या, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले आप देखो यहाँ पे हमने यहाँ पे Glucose का फिशर स्ट्रक्चर ड्रॉ करा हुआ है, ठीक है। हमने यहाँ पे Glucose का फिशर स्ट्रक्चर ड्रॉ करा हुआ है, ठीक है। ये कौन सा स्ट्रक्चर है? दैट इज फिशर स्ट्रक्चर, या आप, आप इसको फिशर डायग्राम बोल सकते हो, ठीक है। और हमने किसका फिशर डायग्राम ड्रॉ करा हुआ है? Glucose का, ठीक है। ये आपको अच्छे तरीके से आता होगा, ठीक है। और हमने पिछले क्लास में डिस्कशन भी करा था कि Glucose का फिशर डायग्राम कैसा होता है, हमने पिछले क्लास में डिस्कशन करा था, ठीक है। तो ये जो हो गया आपका Glucose का फिशर डायग्राम हो गया, ठीक है। अच्छा, अब देखो आप यहाँ से, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, ये पूरा पोर्शन, ठीक है, ये जो पूरा पोर्शन है, यानी ये जो है हम लोग इसको एलिमिनेट कर देते हैं, ठीक है। ये जो पूरा पोर्शन है हम इसको क्या करते हैं, एलिमिनेट कर देते हैं, ठीक है। फिर से ये जो ये डायग्राम किसका डायग्राम हो गया, सबसे पहले ये जो डायग्राम हमने ड्रॉ करा हुआ है ये किसका डायग्राम है, फिशर डायग्राम है। किसका फिशर डायग्राम है, Glucose का, ठीक है। ये एक बात क्लियर है। अब हम लोग क्या करते हैं, ये जो पूरा पोर्शन है, ये जो पूरा पोर्शन है इसको हमने क्या कर दिया, एलिमिनेट कर दिया, ठीक है। अब एलिमिनेट कर दिया हमने। अब, अब, अब देखो आप, अब ध्यान से देखोगे जब इसको हमने एलिमिनेट कर दिया तब हमको क्या, किस तरह का डायग्राम प्राप्त होगा, हमको इस तरह का डायग्राम मिलेगा। क्या, क्योंकि ऊपर में हमको क्या मिला, CHO मिला, नीचे में हमको क्या मिला, CH2OH मिला। देखो ऊपर में क्या मिला हमको, CHO मिला, नीचे में हमको क्या मिला, CH2OH मिला, ठीक है, यहाँ तक। अच्छा, अब क्या बचा, इधर H मिला और इधर हमको क्या मिला, OH मिला। इधर भी देखो आप, इधर हमको क्या मिला, H मिला, और इधर भी हमको क्या मिला, OH मिला, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है। चाहे आप ऐसे भी कर सकते हो कि आप ये इनको, आप ये जो है इसको आप एलिमिनेट कर सकते हो, तब भी हमको वही चीज प्राप्त होगा, ठीक है। अब दोनों तरीके से आप ये वाला जो चीज है, यानी ये वाला जो स्ट्रक्चर है, इसको आप प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। देखो फिर से, या तो आप इसको एलिमिनेट कर दो, या आप ऊपर वाले, मतलब इसको छोड़ के, यानी ये वाला जो कार्बन है इसको छोड़ के आप ये वाला पोर्शन को क्या कर दो, एलिमिनेट कर दो, ठीक है। तब आपको ये प्राप्त होगा, है ना, ठीक है। चलिए अब देखो ध्यान से, ये क्लियर हो गया। ये किसका फिशर स्ट्रक्चर था, Glucose का, है कि नहीं। ये जो हमने ड्रॉ करा था ये किसका स्ट्रक्चर था, फिशर स्ट्रक्चर था Glucose का। और Glucose का हमने ये जो पोर्शन था इसको हमने रिमूव करा और हमको ये स्ट्रक्चर मिल गया, ठीक है। और ये जो स्ट्रक्चर होता है इसको हम लोग बोलते हैं प्लस ग्लिसरअल्डिहाइड, है ना। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्लस ग्लिसरअल्डिहाइड, ठीक है। अब प्लस का मतलब क्या होता है, ग्लिसरअल्डिहाइड क्या होता है, हम लोग सारी चीजें एक्सप्लेन करके आपको समझाते हैं, ठीक है। चलिए ठीक है, अभी आप देखो ध्यान से, ठीक है, अब देखो आप ध्यान से, हमने जो है पिछले क्लासेस में, पिछले क्लासेस में कहने का मेरा मतलब क्या है कि जब हम लोग हेलो अल्केन और हेलो अरीन पढ़ रहे थे, है ना, जब हम लोग हेलो अल्केन और हेलो अरीन पढ़ रहे थे तो उसमें जो है हमने एक कॉन्सेप्ट के बारे में डिस्कशन करा था जिसका नाम था इनएंशियोमर्स, है ना। अगर आपको ध्यान होगा तो जब हम लोग हेलो अल्केन हेलो अरीन हम लोग जब चैप्टर कर रहे थे तो उसमें हम लोग जो है इनएंशियोमर्स के बारे में हमने डिस्कशन करा था, ठीक है, इनएंशियोमर्स। तो थोड़ा हम लोग इनएंशियोमर्स के बारे में जान लेते हैं, फिर हम लोग आगे प्रोसीड करते हैं, ठीक है। थोड़ा हम लोग जो है इनएंशियोमर्स के बारे में जानने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ये देखो, ये जो स्ट्रक्चर था, ये स्ट्रक्चर हमको कब कहाँ से मिला था, Glucose वाले स्ट्रक्चर से मिला था, है ना। Glucose का जो फिशर स्ट्रक्चर हमने ड्रॉ करा था वहां से हमको ये स्ट्रक्चर मिला था, ठीक है। खैर हम लोग इसके स्ट्रक्चर पे थोड़ी देर में आते हैं, तो सबसे पहले जो है हम लोग इसको थोड़ा समझ लेते हैं इनएंशियोमर्स का मतलब क्या होता है। इनएंशियोमर्स का सिंपल सा मतलब होता है mirror image of each other, है ना। इनएंशियोमर्स का मतलब होता है mirror image of each other, यानी अब देखो ध्यान से, ये दोनों जो है एक दूसरे के मिरर इमेज है। अब देखो, अब इसको ध्यान से देखो, ये डायग्राम को देखो और ये डायग्राम को देखो, है ना। हमने यहाँ पे दो और फिशर स्ट्रक्चर ड्रॉ करा हुआ है। अभी दो, इन दोनों का अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोनों जो है एक दूसरे का मिरर इमेज है, बट दोनों एक दूसरे को सुपर इम्पोज नहीं कर पाएंगे, है ना। सुपर इम्पोज दोनों को एक दूसरे को सुपर इम्पोज नहीं कर पाएंगे, यानी वैसे कंपाउंड जिनका मिरर इमेज तो है, ठीक है, एक दूसरे का मिरर इमेज है, मतलब mirror image of each other है, बट वो सुपर इम्पोज नहीं कर सकते हैं। आ रही बात समझ में? But can not superimpose each other, है ना, but can not superimpose each other. आ रही बात समझ, but can not superimpose each other. तो उस तरह का जो कंपाउंड्स होते हैं उसको बोलते हैं इनएंशियोमर्स, ठीक है। फिर से इनएंशियोमर्स किसको बोलते हैं, दो कंपाउंड्स है, वो एक दूसरे क्या चीज है, मिरर इमेज है, बट सुपर इंपोज नहीं कर सकते, ठीक है, सुपर इंपोज नहीं कर, कर मतलब कर होते या करते हैं, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इनएंशियोमर्स, ठीक है। ये तो समझ आ गई बात, ठीक है। इनएंशियोमर्स का मतलब क्या होता है, अब देखो ध्यान से, ये दोनों जो स्ट्रक्चर्स हैं, दोनों जो यहाँ पे स्ट्रक्चर हमने ड्रॉ करा हुआ है, दोनों जो स्ट्रक्चर्स हैं एक दूसरे क्या चाहिए, मिरर इमेज है कि नहीं, ये दोनों जो है एक दूसरे क्या है, मिरर इमेज है, ठीक है, मिरर इमेज है, और ये दोनों एक दूसरे को सुपर इंपोज भी नहीं कर सकते या नहीं कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये दोनों जो है इनएंशियोमर्स, ये दोनों जो है आपके इनएंशियोमर्स, किसके इनएंशियोमर्स है, अब यही हमको समझना है कि भाई इनएंशियोमर्स तो समझ आ गया, तो ये दोनों जो है, है ना, ये दोनों जो है आपके दोनों क्या है, इनएंशियोमर्स है। अब लेकिन किसके इनएंशियोमर्स है, तो वो हम लोग थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। चलिए, तो अभी हमने सबसे पहले क्या करा था, Glucose का फिश, Glucose का हमने फिशर स्ट्रक्चर ड्रॉ करा था, है कि नहीं, और Glucose का फिशर स्ट्रक्चर ड्रॉ किया था हमने, और हमको उससे कुछ पार्ट एलिमिनेट करने पर हमको ये मिला था, that is C H O मिला था हमको, है ना, इधर एच था, इधर ओ एच था, और इधर क्या था हमारे पास, सी एच टू ओ एच, ठीक है। और आपको पता होगा कि ये जो कॉर्नर होता है, ये जो कॉर्नर होता है कार्बन को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, आपको इसका नॉलेज होगा आपको, ये जो कॉर्नर होता है ये वाला, ये किसको रिप्रेजेंट करता है, कार्बन को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, इसकी नॉलेज होगी आपको, ठीक है। अभी देखो आप ध्यान से, तो ये जो कंपाउंड बना, ये जो कंपाउंड यहां बना, इसको बोलते हैं ग्लिसरअल्डिहाइड, ठीक है, ध्यान से रखेंगे, इसको जो होता है इसको हम बोलते हैं ग्लिसरअल्डिहाइड, अरे बात समझ में, ये जो कंपाउंड होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ग्लिसर अल्डिहाइड, ठीक है। ग्लिसर अल्डिहाइड कब बना, है ना, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ग्लिसर अल्डिहाइड कहाँ से बना, Glucose से बना, लेकिन ये जो ग्लिसर अल्डिहाइड बना है आपका, ये ग्लिसर अल्डिहाइड हमने कहाँ से बनाया, इसको Glucose से बनाया। Glucose का हमने कुछ पार्ट एलिमिनेट करा, है कि नहीं, कुछ पार्ट हमने क्या करा, एलिमिनेट करा, तो एलिमिनेट करा तो हमको एक कंपाउंड मिल गया, एक एक तरह से क्या मिल गया, कंपाउंड मिल गया, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ग्लिसर अल्डिहाइड, ठीक है। अब ग्लिसर अल्डिहाइड की खासियत क्या होती है ये थोड़ा समझ लेते हैं, ठीक है। ग्लिसर अल्डिहाइड तो हमको समझ आ गया कि भाई इसको बोलते हैं ग्लिसर अल्डिहाइड। अब इसकी खासियत क्या होती है, जो ग्लिसर अल्डिहाइड होता है आप इसको बोल सकते हो कि ये लोवेस्ट एसिमेट्रिक कार्बन होता है, है ना, ये लोवेस्ट एसिमेट्रिक कार्बन कंपाउंड होता है। सबसे आसान तरीका समझने का, ये जो होता है लोवेस्ट एसिमेट्रिक कार्बन कंपाउंड होता है, क्या चाहिए आपका, ग्लिसर अल्डिहाइड, ठीक है, ये बात समझ आ गई। और ग्लिसर अल्डिहाइड जो होता है, है ना, ग्लिसर अल्डिहाइड जो होता है इसके दो इनएंशियोमर्स होते हैं, ठीक है। ये जो ग्लिसर अल्डिहाइड होता है इसके आपके दो इनएंशियोमर्स होते हैं, आ रही बात समझ, ग्लिसर अल्डिहाइड के दो इनएंशियोमर्स होते हैं, ठीक है। एक इनएंशियोमर्स को बोल, एक इनएंशियोमर्स को बोलते हैं प्लस, और एक जो इनएंशियोमर्स होता है उसको क्या बोलते हैं, माइनस, ठीक है। अब देखो, अभी हमने थोड़ी देर पहले स्ट्रक्चर ड्रॉ करा था ये वाला, अब देखो ये सी एच ओ हो गया, है ना, इस प्रकार से सी एच ओ होता है, और नीचे क्या होता है आपका C H two O H, है ना, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ग्लिसर अल्डिहाइड। इधर एच हो गया, इधर क्या हो गया, ओ एच, ठीक है। फिर से हम यहाँ पे एक ड्रॉ करते हैं, ये देखो यहाँ पे हो गया सी एच ओ, अच्छा ये ओ एच इधर आ गया, ये एच इधर आ गया, और इधर हो गया C H two O H, ठीक है। अब देखो ध्यान से, तो ये दोनों आपके इनएंशियोमर्स हैं, ये दोनों क्या आपके इनएंशियोमर्स हैं, ठीक है। अब किसके इनएंशियोमर्स हैं, ये जो इनएंशियोमर्स हैं आपके ग्लिसर अल्डिहाइड के, ठीक है। ये जो इनएंशियोमर्स है आपका, इनएंशियोमर है, ये किसका इनएंशियोमर है, ग्लिसर अल्डिहाइड का, ग्लिसर अल्डिहाइड का, या इसको आप ऐसे बोल सकते हो, ठीक है। इसको हम लोग अलग तरीके से आपको समझाते हैं कि जो ग्लिसर अल्डिहाइड होता है, इसको ऐसे समझो आप कि जो ग्लिसर अल्डिहाइड होता है ये दो इनएंशियोमेरिक फॉर्म पे एग्जिस्ट करता है, ठीक है। ग्लिसर अल्डिहाइड जो होता है, ग्लिसर अल्डिहाइड क्या होते हैं, तो लोवेस्ट एसिमेट्रिक कार्बन, एक ऐसा कंपाउंड है ना, a compound that contain lowest asymmetric carbon, lowest asymmetric क्या चाहिए, कार्बन, उसको क्या बोलते हैं, ग्लिसर अल्डिहाइड, ठीक है। उसको बोलते हैं क्या चाहिए, ग्लिसर अल्डिहाइड। और ये जो ग्लिसर अल्डिहाइड होता है ये दो इनएंशियोमर्स फॉर्म पे एग्जिस्ट करता है, दो इनएंशियोमर फॉर्म पे क्या करता है, एग्जिस्ट करता है। और इनएंशियोमर का मतलब आपको समझ में आ गया, कोई दो कंपाउंड है, ठीक है, दोनों एक दूसरे का मिरर इमेज है, यानी ये दोनों एक दूसरे का मिरर इमेज है, but can not superimpose each other, लेकिन एक दूसरे को सुपर इम्पोज वो नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद आपको ये इनएंशियोमर वाला कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा और आपको ग्लिसर अल्डिहाइड का कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा। अच्छा, ग्लिसर अल्डिहाइड हमने कैसे इसका ये स्ट्रक्चर कैसे ड्रॉ करा था, अगर आपको थोड़ा सा ध्यान होगा तो ग्लिसर अल्डिहाइड का स्ट्रक्चर हमने Glucose का, Glucose के फिशर स्ट्रक्चर से हमने इसको ड्रॉ करा था, ठीक है। ग्लिसर अल्डिहाइड समझ आ गया, इसके दो इनएंशियोमर्स होते हैं, ये समझ आ गया, ठीक है। अभी देखो तो ये जो इनएंशियोमर्स है, ठीक है, यहाँ पे हमने इसको, इसको नाम देते हैं, इसको ये हमारा वन हो गया, फर्स्ट हो गया, और ये हो गया हमारा सेकंड, ठीक है, ये हो गया हमारा फर्स्ट और दूसरा क्या हो गया हमारा सेकंड, ठीक है। अभी देखो आप यहाँ से, तो ये जो हमारा पहला वाला जो है, यानी जो हमारा पहला वाला जो इनएंशियोमर्स है ना, ये जो पहला वाला जो इनएंशियोमर्स है, यानी हम लोग इसकी बात करें, जो पहला वाला जो इनएंशियोमर्स है, इसको हम लोग बोलते हैं प्लस ग्लिसर अल्डिहाइड, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं प्लस ग्लिसर अल्डिहाइड। आ रही बात समझ, है ना, यहाँ पे हमने मिस कर दिया एच, ठीक है, ये होता है हमारा प्लस ग्लिसर अल्डिहाइड, और ये वाला जो होता है इसको बोलते हैं माइनस ग्लिसर अल्डिहाइड, ठीक है। उम्मीद आपको समझ आ रही होगी बात। एक होता है हमारा, इसको बोलते हैं प्लस ग्लिसर अल्डिहाइड, जिसे आप ऐसे करते हैं प्लस ग्लिसर अल्डिहाइड, और इसको बोलते हैं माइनस ग्लिसर अल्डिहाइड, ठीक है। ग्लिसर अल्डिहाइड आपको समझ आ गया होगा, इसके दो इनएंशियोमरिक फॉर्म होते हैं या इसके दो इनएंशियोमर्स होते हैं, ठीक है। एक होता है आपका प्लस और जो दूसरा होता है क्या होता है आपका माइनस, ठीक है। अभी आप देखो ध्यान से, अब हम क्या करते हैं वापस से, ठीक है, हम वापस से हम क्या करते हैं दो स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं, ठीक है। अब हम क्या करते हैं वापस से दो स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं, एक हम ड्रॉ करते हैं Glucose का, ठीक है, एक हम क्या करते हैं ड्रॉ करते हैं Glucose का, और एक हम ड्रॉ करते हैं आपका प्लस ग्लिसर अल्डिहाइड का, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं आपका प्लस ग्लिसर अल्डिहाइड का हम स्ट्रक्चर आपको ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो प्लस ग्लिसर, ग्लिसर अल्डिहाइड ऐसे होता है आपका, है ना, सी एच ओ ऊपर होता है, है कि नहीं, सी एच ओ ऊपर होता है और नीचे में क्या होता है सी एच टू ओ एच, ठीक है। इधर होता है आपका एच और इधर होता है आपका ओ एच, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं Glucose का, है ना, Glucose का हम यहाँ पे क्या करते हैं फिशर डायग्राम बनाते हैं या फिशर स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं, ठीक है। Glucose का फिशर स्ट्रक्चर आपको ड्रॉ करने आता होगा। ऊपर हम लोग क्या लिखते हैं सी एच ओ, है ना, ऊपर हम लोग क्या लिखते हैं सी एच ओ, और नीचे में क्या होता है हमारा सी एच टू ओ एच, है ना, नीचे में क्या होता है सी एच टू ओ एच, इधर एच हो गया, इधर ओ एच हो गया, है ना, इधर हो गया हमारा ओ एच, इधर हो गया हमारा एच, इधर हो गया हमारा एच, फिर इधर हो गया हमारा ओ एच, फिर इधर एच और फिर इधर क्या चाहिए ओ एच, ठीक है। ये हमने किसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करा, Glucose का हमने यहाँ पे फिशर प्रोजेक्शन ड्रॉ करा, और ये जो हमारा है किसका है प्लस ग्लिसर अल्डिहाइड का है कि नहीं, प्लस ग्लिसर अल्डिहाइड का स्ट्रक्चर है, ठीक है। यहां तक उम्मीद है समझ आ गई होगी बात आपको। अब आप देखो क्या दोनों में कुछ कॉमन है। अब हमको देखना है कि क्या ये डायग्राम, ठीक है, यानी प्लस ग्लिसर अल्डिहाइड और Glucose का जो फिशर प्रोजेक्शन है इसमें कुछ कॉमन है। तो अगर आप देखोगे ध्यान से तो ये वाला जो पोर्शन है, ठीक है, ये वाला जो पोर्शन है आपका, ये वाला जो पोर्शन है, ठीक है, और इसका ये वाला पोर्शन आप देखो ध्यान से, एच ओ एच और ये वाला पोर्शन देखो, ठीक है, ये दोनों पोर्शन क्या है सेम है, ये दोनों पोर्शन क्या चाहिए सेम है, यानी ये वाला जो पोर्शन है ना, ये वाला जो पोर्शन है आपका, अब इसको ऐसे बोल सकते हो कि ये वाला जो पोर्शन है, ठीक है, ये वाला जो पोर्शन है ये किसका पोर्शन है, प्लस ग्लिसर अल्डिहाइड का पोर्शन है ना, प्लस ग्लिसर अल्डिहाइड क्या चीज है, पोर्शन है, ठीक है। इसीलिए जो Glucose होता है, है ना, Glucose को हम लोग जो है प्लस Glucose बोलेंगे, ठीक है। सबसे पहली बात Glucose को हम लोग क्या बोलेंगे, प्लस Glucose, ये ध्यान में रखना है। सबसे पहला ना प्लस सबसे पहला जो चेंज हम लोग कर रहे हैं कि भाई Glucose के आगे हम लोग प्लस लगा रहे हैं, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट जो है नोटिस करना आपने कि Glucose जो है वो नाम सही नहीं है, ठीक है। Glucose के आपका नाम सही नहीं है, क्यों नहीं सही है? क्योंकि Glucose जो नाम हम लोग लिख रहे हैं, Glucose जो हम नाम लिख रहे हैं उसमें ये वाला जो कॉन्सेप्ट है, इनएंशियोमर्स का जो कॉन्सेप्ट है, यानी प्लस ग्लिसरल्डिहाइड का जो कॉन्सेप्ट है, उसको हम लोग इग्नोर कर रहे हैं, ठीक है, इसलिए Glucose नाम सही नहीं है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे क्या लगाएंगे, प्लस, यहाँ पे लगाएंगे प्लस Glucose, पहली बात प्लस Glucose क्यों लगाएंगे, क्योंकि ये वाला जो पोर्शन है आपका, है ना, ये वाला जो पोर्शन है सिमिलर है, किसका सिमिलर है, ग्लिसरल्डिहाइड के सिमिलर है, that is why. यानी पहली चीज हम लोग समझ में आ गई बात कि भाई बात समझ आ गई कि पहला चेंज क्या है, Glucose सही नहीं है, Glucose की जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे, प्लस Glucose लिखेंगे, ठीक है। पहला पॉइंट हमने यहाँ पे करते हैं कि भाई जो Glucose है ये Glucose सही नहीं है, तो हमने थोड़ा सा चेंज भाई तब, तब सही नहीं है तो क्या नाम है नया, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे प्लस Glucose, ठीक है, एक हमने सुधार करा, ठीक है। अच्छा, अब दूसरी बात है, आती है क्या अभी भी ये सही है? तो नहीं, अभी भी सही नहीं है, लेकिन थोड़ा सही है, यानी लेकिन ये इनकम्प्लीट है, ठीक है। ये क्या है हमारा इनकम्प्लीट। अब इसको हम लोग थोड़ा और समझते हैं, ठीक है, ध्यान से समझते हैं। देखिए जो Glucose का जो एग्जैक्ट नाम है, है ना, Glucose का जो एग्जैक्ट नाम है वो होता है डी, डी प्लस Glucose. आ रही बात है समझ में? जो Glucose का जो एग्जैक्ट नाम है, ये जो नाम है, ये नाम सही नहीं है, ठीक है, ये नाम प्लस कुछ हद तक सही है, लेकिन ये जो नाम है ना डी प्लस Glucose, अच्छा ये आपको उम्मीद है समझ आ गया होगा कि हमने प्लस क्यों लगाया, ठीक है, प्लस क्यों लगाया, इस प्लस का रीजन आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। अच्छा दूसरी बात, अब यहाँ पे जो एग्जैक्ट नाम क्या है भाई Glucose का, तो जो एग्जैक्ट है यानी एग्जैक्ट बोलो अब इसको या करेक्ट बोलो, तो जो एग्जैक्ट नेम है that is ये आपका एग्जैक्ट नेम है, क्या है, डी प्लस Glucose, ठीक है, डी प्लस Glucose, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे एक बात आती है कि भाई डी का मतलब यहाँ पे क्या है, प्लस वाला तो हमको समझ आ गया कि भाई इसका प्लस का मतलब क्या चाहिए कि जो नीचे वाला पार्ट है वो रिजेंबल हो रहा था, यानी उसका जो, आपका जो प्लस ग्लिसरल्डिहाइड था उसका पार्ट Glucose में आ रहा था, इसलिए उसको हम लोग प्लस का यूज कर रहे हैं। ये तो समझ में आ गई बात। लेकिन अब यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है कि भाई डी का मतलब यहाँ पे क्या है, ठीक है। अब यहाँ पे एक बात आ रही है कि भाई यहाँ पे डी का मतलब क्या है, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा डी वाला कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, ठीक है। फिर से अभी आप देखो ध्यान से, तो हम लोग क्या करते हैं, वापस से हम नाम लिखते हैं, फिर Glucose का पूरा नाम लिखते हैं, यानी डी, ये हो गया प्लस और ये हो गया आपका Glucose. हमने Glucose का जो सही नाम है वो हमने लिख दिया, क्या नाम है इसका, डी प्लस Glucose, ठीक है। अब यहाँ पे डी का मतलब क्या है, तो जो डी है यहाँ पे ना, यहाँ जो डी है आपका, डी रिप्रेजेंट करता है कॉन्फ़िगरेशन को। ध्यान से समझिएगा, जो डी होता है डी रिप्रेजेंट करता है कॉन्फ़िगरेशन को, ठीक है। डी जो है आपका कॉन्फ़िगरेशन को रिप्रेजेंट करता है, जबकि जो प्लस है आपका, ये जो प्लस है आपका, ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी, ध्यान से समझिएगा, डेक्स्ट्रो रोटेटरी नेचर को एक्सप्लेन करता है, है ना, ये जो है आपका डेक्स्ट्रो रोटेटरी, यहाँ पे स्पेलिंग हमने फॉल्ट कर दिया है, डेक्स्ट्रो, इसको फिर से स्पेलिंग थोड़ा गलत हो गया यहाँ पे, डेक्स, ठीक है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी, डेक्स्ट्रो रोटेटरी, ठीक है। फिर से ये जो प्लस होता है यहाँ पे, ये किसको रिप्रेजेंट करता है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी को रिप्रेजेंट करता है, और जो डी होता है यहाँ पे, डी जो है आपका कॉन्फ़िगरेशन को रिप्रेजेंट करता है ना। डेक्स्ट्रो रोटेटरी क्या, नेचर, है कि नहीं, डेक्स्ट्रो रोटेटरी नेचर को क्या करता है, एक्सप्लेन करता है, ठीक है। अब इसको अच्छे तरीके से अगर बोलना चाहो कि भाई <clears throat> क्या करता है यहाँ पे, प्लस का मतलब क्या है, तो प्लस का मतलब सिंपल सा है, है ना, प्लस यानी क्या चाहिए, प्लस किसको एक्सप्रेस करता है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी नेचर को, है ना, डेक्स्ट्रो रोटेटरी नेचर किसका नेचर, मॉलिक्यूल का, उसको एक्सप्लेन करता है, ठीक है। अच्छा, डी क्या एक्सप्रेस करता है भाई, तो डी जो है कॉन्फ़िगरेशन को एक्सप्रेस करता है, ठीक है, डी जो होता है एक्सप्रेशन को रिप्रेजेंट करता है। अच्छा, एक चीज आपने नोट करना है, ध्यान में रखना है कि हेलो अल्केन और हेलोएरीन अगर आपको याद होगा तो हमने वहां पे दो तीन, दो तीन वर्ड्स हमने यूज करा था। एक तो एनांशियोमर्स का यूज करा था, वो हमने आपको समझा दिया। एक हमने वहां पे डेक्स्ट्रो रोटेटरी और लीवो रोटेटरी का कॉन्सेप्ट यूज करा था, ठीक है। तो यहाँ भी हम लोग Glucose हम लोग जब चैप्टर पढ़ रहे हैं, जो हम लोग कार्बोहाइड्रेट चैप्टर या इसको आप बोलो बायोमोलिक्यूल चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो यहाँ भी हम लोग डी और एल का यूज करेंगे। तो यहाँ भी डी का मतलब डेक्स्ट्रो रोटेटरी है और एल का मतलब क्या चाहिए, लीवो रोटेटरी। लेकिन इसका जो डी और एल का जो है ऑप्टिकल एक्टिविटी से कोई रिलेशन नहीं है, ये थोड़ा आपने ध्यान में रखना है। यहाँ जो Biomolecules वाले कॉन्सेप्ट में, ठीक है, या हम लोग जो ऐसे इसको बोल सकते हो, जो हम लोग एग्जैक्ट नाम जो लिख रहे हैं, नाम वाला जो कॉन्सेप्ट है, Glucose का जो नाम लिखने वाला जो कॉन्सेप्ट है, इसमें डी और एल का तुम लोग यूज करेंगे, लेकिन डी और एल का जो कॉन्सेप्ट है वो ऑप्टिकल एक्टिविटी से रिलेट नहीं है, है ना, मतलब इसका ऑप्टिकल एक्टिविटी से इसका कोई रिलेशन नहीं है, ये आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। ठीक है, ये समझ आ गई बात। डी करता क्या, तो डी जो है कॉन्फ़िगरेशन को क्या करता है, एक्सप्रेस करता है, और जो प्लस होता है वो आपका डेक्स्ट्रो रोटेटरी नेचर को क्या करता है, एक्सप्लेन करता है, ठीक है। अच्छा, एक चीज और आपको यहाँ पे हम लोग समझा देते हैं, ये तो डी की बात हो गई है ना, डी, डी किसको एक्सप्रेस करता है, कॉन्फ़िगरेशन को क्या करता है, एक्सप्रेस करता है, ठीक है। अभी देखो आप ध्यान से, ग्लिसरअल्डिहाइड के हम लोग जानते हैं अच्छे तरीके से कि भाई ग्लिसरअल्डिहाइड है, है ना, ग्लिसरअल्डिहाइड के दो इनएंशियोमर्स होते हैं, ग्लिसरअल्डिहाइड के दो इनएंशियोमर्स होते हैं, एक प्लस वाला इनएंशियोमर्स होता है और दूसरा क्या होता है आपका माइनस वाला इनएंशियोमर्स होता है, ठीक है। अब बात आती है कि भाई डी कहाँ लगता है, है कि नहीं, डी तो हमने यहाँ पर लगाते हैं, तो डी कहाँ लगता है, ठीक है, या एल कहाँ लगता है, तो सिंपल सी बात है कि अगर कोई भी, है ना, अगर कोई भी कंपाउंड, जी ध्यान समझिएगा, अगर कोई भी क्या चाहिए आपका कंपाउंड, है ना, अगर कोई भी आपका कंपाउंड प्लस वाला, यानी प्लस वाला जो पोर्शन है, दो इनएंशियोमर्स थे, किसके इनएंशियोमर्स थे, दो ठो ग्लिसरअल्डिहाइड के दो इनएंशियोमर्स थे, एक प्लस वाला और एक माइनस वाला, ठीक है। तो अगर कोई भी कंपाउंड, ठीक है, कंपाउंड जो को रिलेट करे, है ना, वैसा कंपाउंड जो क्या करे, को रिलेट करे, किससे रिलेट करे, को रिलेट टू प्लस आइसोमर्स, यानी प्लस वाला पार्ट से अगर कोई भी रिलेट कर रहा है, क्या कर रहा है, प्लस वाले पार्ट से अगर कोई भी रिलेट कर रहा है, तो उसको हम लोग बोलते हैं भाई डी कॉन्फ़िगरेशन। आ रही बात समझ में, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डी कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं डी कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। अच्छा, वही अगर माइनस वाले पार्ट से को रिलेट करे, ठीक है, माइनस वाले पार्ट से अगर को रिलेट करेगा, आ रही बात समझ में, तो उसको हम लोग बोलते हैं एल कॉन्फ़िगरेशन। तो ये थोड़ा समझ लेना है, कॉन्फ़िगरेशन वाला कॉन्सेप्ट आपको अच्छे तरीके से समझ लेना है कि भाई डी कॉन्फ़िगरेशन का मतलब क्या होता है या एल कॉन्फ़िगरेशन का मतलब क्या होता है, ठीक है। फिर से एक बार इसको हम रिपीट कर देते हैं। डी कॉन्फ़िगरेशन का मतलब, कॉन्फ़िगरेशन का मतलब सिंपल सा है कि भाई वो जो कंपाउंड है आपका, जो भी मॉलिक्यूल है, वो किससे रिलेट कर रहा है, प्लस वाले से रिलेट कर रहा है कि माइनस वाले से रिलेट कर रहा है, ठीक है। अगर माइनस वाले से रिलेट कर रहा है, ठीक है, इसका मतलब सिंपल सा होता है। तो डी है तो डी कॉन्फ़िगरेशन कब लगता है, अगर प्लस वाले से रिलेट करेगा तो हम लोग क्या यूज करेंगे, डी। अच्छा, Glucose के साथ हमने डी क्यों लगाया, क्योंकि वो प्लस वाले से रिलेट कर रहा था। माइनस के साथ अगर रिलेट करता तो हम लोग यहाँ पे एल कॉन्फ़िगरेशन लगाते हैं, यानी हम यहाँ पे एल लगा देते हैं, ठीक है। तो बस ये सिंपल सा आपने क्या करना है, कॉन्सेप्ट याद रखना है कि ठीक है कि भाई डी कब लगाते हैं, एल कब लगाते हैं। तो डी यानी ये प्लस वाले को इंडिकेट कर रहा है, इसलिए हमने डी लगाया, डी लगाया, ठीक है। अगर माइनस होता, यानी अगर वो जो माइनस वाले से अगर माइनस की तरह अगर रिजेंबल होता तो हम लोग वहां पे एल माइनस Glucose वहां पे लिखते हैं, ठीक है। लेकिन वैसा है नहीं, that is why ये हम लोग नहीं लिखेंगे, हम लोग ये लिखेंगे that is D plus glucose, ठीक है।